बुद्ध को ग्रहू का यूवराज कहा जाता है जो एक फरवरी को दो पहर दो बचकर 22 मिनट पर धनू राशी की यात्रा समाप्त करके मकर राशी में प्रवेश करेंगे 20 फरवरी की सुबा 6 बचकर 1 मिनट तक विवमकर राशी में गोचर करेंगे और उसके बाद कुम राशी में चले जाएंगे युवाओं और व्यापार जगत पर बुध का सीधा प्रभाव पड़ता है आए जोतिश्य विशलेशन करते हैं कि यह परिवर्तन काल सभी राशियों के लिए कैसा रहेगा मेश इस दोरान आपको मानसिक शान्ती और सफलता मिलेगी शिक्षा और करियर में तरक्की होगी व्रिशव धनलाव और व्यापार में बृत्थी होगी परिवार में खुशी का महौल रहेगा मिथुन यात्राएं होंगी और नई संपर्क बनेगे संचार कोशल में सुधार होगा कर्क स्वास्त का ध्यान रखें वाद विवाद से बचें नौकरी में कुछ बदलाव हो सकता है सिंग रचनात्म कारियों में सफलता मिलेगी प्रेम संबंधों में मधूर्त आएगी कन्या आर्तिक स्थिती मजबूत होगी सामाजिक प्रतिष्ठा में बृत्थी होगी तुला पारिवारिक सुक मिलेगा शिक्षा और करियर में सफलता मिलेगी ब्रिश्चिक यात्राइं होंगी और नए संपर्थ बनेगे धन लाप और व्यापार में बृत्थी होगी धनू स्वास्त का ध्यान रखें वाद विवाद से बचें नौकरी में कुछ बदलाव हो सकता है मकर मानसिक शान्ती और सफलता मिलेगी शिक्षा और करियर में तरक्की होगी कुम्भ धन लाप और व्यापार में बृत्थी होगी परिवार में खुशी का महौल रहेगा मीन रचनात्म कारियों में सफलता मिलेगी प्रेम संबंधों में मधुर्ता आएगी यह ध्यान रखना महतुपूर्ण है